नमश्कार दोस्तों जैसे सिरी कृष्ण भगवान ने गोकुल बचाने के लिए गोवर्धन परवत को एक छिंगों उगली पर उठा लिया था छीक उसी तरह उगली पर तो नहीं एक लन्ने से जीव द्वारा करुणा मई मा की ममता यहां प्रभू ने हमें देखने के लिए रची है यह लीला आप देखिए एक मां से बड़ा कोई त्यागी नहीं एक मां से बड़ा कोई दानी नहीं जो की इंद्र देव की बरसाथ से इसके घर में पानी खुश गया और इसके नन्ने नन्ने बच्चे अंदर रह गए जिनको ये मां बिना अपने प्राणों की परवा किये ही एक एक बार बार इस बिल के अंदर जाकर एक एक बच्चे को मुह में उठा कर संगर्स कर रही है कि प्रतेक बच्चा मेरा जीवित बाहर आ जाए सच कहते हैं ना कि मां की ममता का कोई मोल नहीं हमें यहां इस छोटे से नन्ने जीव से बहुत कुछ सीख मिल रही है जिसे हमें इस रुण करना चाहिए कि मां हमेशा अपने बच्चों के लिए तत पर रहती है खुद भूका रहती है और हमें खिलाती है खुद गीले में रहती है और हमें सूखे में सुलाती है खुद धूक सहन करके हमें च्छाओ में रखती है ये करुणा मैं लीला मा और सिर्क मा के अलावा इस धर्ती पर कोई नहीं कर सकता चाए वह इनसान हो या जानवर हो या छोटा कोई भी जीव जो आप देखिए इस बारिश के मौसम में एक चूहा मा अपने बच्चों को एका एक पानी में गोता लगा लगा कर बाहर निकाल रही है और इस से ज़्यादा आपको मैं क्या कहूं नमस्कार धन्यादा